साथियों, देश्ट में हो रहे इन प्रयासों के बीश कई छेत्रों से वैक्सिन को लेकर भ्रम और अफ़ाओं की जानकारी चिंता बढ़ाती है यह चिंता भी मैं आपके सामने व्यक्त करदा चाहता हूँ, जब से भारत में वैक्सिन पर काम शुरू हुआ, तब ही से कुछ लोगों द्वारा ऐसी बाते कही गई, जिससे आम लोगों के मन में शंका पैदा हो कोशिच यह भी हुई कि भारत के वैक्सिन निर्मारताओं का हौसला पस्थ पढ़ जाए और उनके सामने अनेक प्रकार की बाधाएं आए, जब भारत की वैक्सिन आई, तो अनेक माध्यमों से शंका आशंका को और बढ़ाया गया वैक्सिन न लगवाने के लिए भाती-भाती के तरक प्रचारित किये गए, इन्हें भी देश देख रहा है, जो लोग वैक्सिन को लेकर आशंका पैदा कर रहे हैं, अफ़ाएं फैला रहे हैं, वो भोले-भाले भाई-बहनों के जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवाड कर रहे हैं, ऐसी अफ़ाओं से सतर्क रहने की जरुवत हैं, मैं भी आप सबसे समाज के प्रबुद्ध लोगों से, युवाओं से अनुरोध करता हूँ कि आप भी वैक्सिन को लेकर जागरुकता बढ़ाने में सह्योग करें, अभी कई जगों पर कोरोना कर्फू में धिल दी जा रही हैं, लेकिन इसका मटलब ये नहीं कि हमारे बीच से कोरोना चला गया है, हमें सावधान भी रहना है और कोरोना से बचाव के नियमों का भी सक्ति से पानन करते रहना है, मुझे पूरा विश्वास है, हम सब कोरोना से इस जंग में जीतेंगे, भारत कोरोना से जीतेगा,